टाटा मोटर्स लास्ट कुछ मंथ से कॉंस्टन्ट ग्रोथ पहें डिसेंबर 2021 में टाटा मोटर्स ने सेकेंड बेस्ट सेलिंग कार मैनिफेक्चरर बनके हिंडाई को ओवर्टेक कर लिया था और अब 2022 में भी पहले ही मंत के सेल्स में भी टाटा ने निवड्य को बना लिया है जेनिवारी 2022 में टाटा मोटर्स ने total 40,777 कार्स बेची हैν जो कि अब तक कि टाटा मोटर्स की सबसे हाईस चेल्स नमबर है जब से Tata Motors ने Cars पेचनों स्टार्ट किया है तब से लेकि अब तक पहली बार Tata Motors ने एक मंत में इतनी सारे Cars पेची है अभी तक हमारे पास Hyundai का January 2022 का डेटा नहीं आया है बट इस नंबर से में भी एसा हो सकता है कि जैनिवारी में भी Tata Motors ने Hyundai को ओवर्टेक कर लिया होगा या फिर एटलिस एकदम माइनर डिफरेंस रहा होगा Hyundai के टोटन सेल्स नंबर आते ही हम एक और निव वीडियो हमारे चैनल पे अपडेट कर देंगे जिसमें लास्ट मन्त के टॉप 10 सेलिंग का ब्रांड्स की लिस्ट होगी बट अगर बात करें दूसरी ब्रांड्स के जिसकी डेटा आ चुके हैं तो मारेज उचुके ने जैनिवारी में टोटन वन लेक 36,442 यूनिट्स कार्स बेची हैं जो की सेन मन्त 2021 के कंपेर में 7% कम है महिंद्रा एं टोयोटा के सेल्स भी 2021 जैनिवारी के कंपेर में डिकलाइन पर ही है महिंद्रा ने जैनिवारी 2022 में 19,964 यूनिट्स कार्स बेची हैं जो लास्ट येर के कंपेर में 3.25% कम है एन टोयोटा ने जैनुवारी 2022 में 7,328 यूनिट्स कार्ज बेची है जो लास्ट येर के कंपेर में 34% कम है हुणडाई, किया, होंडा, एट्सेक्रा ब्रांड्स का डेटा अब तक रिविल नहीं हुआ है वो जैसे ही हमारे पास आता है हम टॉप 10 बेस सेलिंग कार ब्रांड्स का वीडियो अप्लोड कर देंगे वो आप मिस ना करो इसलिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और वो बेल आइकन प्रेस कर दीजेगा जिसमें हमारा कोई भी निव वीडियो आने पर तुरंट प्लोटिफिकेशन मिल जाए आपको सो बस आज की इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में